फिल्म जगत को दो दिन में दो बड़े झटके लगे हैं। अभिनेता इरफान खान के निधन के एक दिन बाद मशहूर एक्टर ऋषि कपूर का गुरुवार को निधन हो गया। ऋषि कपूर कैंसर से पीड़ित थे और पिछले साल ही सितंबर में अमेरिका से भारत लौटे थे। कहा जा रहा है कि पिछले गुरुवार से उनकी सेहत खराब थी और कुछ दिन पहले ही उन्हें मुंबई के एनएच रिलायंस हॉस्पिटल में भर्ती किया गया था। ऋषि कपूर के निधन पर अमिताभ बच्चन के अलावा क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू व कई केंद्रीय मंत्रियों ने दुख जताया है। बता दें कि ऋषि कपूर साल 2018 से ही कैंसर से लड़ रहे थे। अमेरिका में उनका इलाज भी चल रहा था। सितंबर 2019 में वह वापस भारत लौटे थे। इस साल फरवरी में उनकी तबीयत बिगड़ी थी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन फिर उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। खराब तबीयत की वजह से 2 अप्रैल के बाद से उन्होंने सोशल साइट्स से दूरी बना ली थी। 1970 में फिल्म मेरा नाम जोकर में ऋषि कपूर पहली बार एक बाल कलाकार की भूमिका में नजर आए थे और फिल्म में उनकी डेब्यू बॉबी से हुई थी। बॉबी के बाद उन्होंने चांदनी, दीवाना, प्रेम रोग, नगीना, अमर अकबर एंथनी, हिना, कर्ज, लैला मजनू, बंजारा, नसीब, बोल राधा बोल, दामिनी, सरगम जैसी हिट फिल्मों में मुख्य भूमिका में नजर आए। हाल ही में वह 102 not out और मुल्क जैसी फिल्मों में नजर आए थे। इमरान हाशमी के साथ the body उनकी आखिरी फिल्म थी।